Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग physics का 50 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे जो आपका बिहार पुलिस fireman के साथ साथ एसएससी जीडी के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसा कि सभी को पता है फ्रेंड्स कि पहले जो प्रश्न पूछे जाते थे वो टेन प्लस टू लेवल से प्रश्न पूछे जाते थे, लेकिन अभी इसका सिलेबस में चेंज हुआ है और ये जब क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका मैट्रिक लेवल का रहेगा, यानी टेंथ लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा। और उसका सिलेबस भी आप लोग को वेबसाइट पे दे दिया गया है, इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है, तो जो सिलेबस है फ्रेंड्स उसी के हिसाब से मैं आप लोग को क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो देखिए physics में आपका सामान्य विज्ञान में physics का पहला वीडियो मैं अपलोड किया था सिलेबस के अनुसार, जिसमें आपका पचास प्रश्न प्रोवाइड करा चुका हूँ। उसमें जो पहला चैप्टर है से प्रश्न लिया गया था गति बल एवं ऊर्जा से। गति बल एवं ऊर्जा में आपको देखिए इतना सारा चैप्टर पढ़ा है, तो सभी से मैं प्रश्न संग्रह करके पचास प्रश्न ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूँ। नहीं देखें तो आप प्ले लिस्ट में जा करके देख लीजिएगा। इसमें से कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न छूट गया था, बचा हुआ था फ्रेंड्स, जिसको इस वीडियो में शामिल किए हैं। और बाकी जो प्रश्न है जो फ्रेंड्स आपका जो चैप्टर दो पढ़ना है तरंग, उससे लिया गया है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज हम लोग ज़्यादातर प्रश्न तरंग से देखेंगे, बिल्कुल सिलेबस के अनुसार मैं कर रहा हूँ फ्रेंड्स, और कोशिश करूँगा कि एग्जाम तक पूरा सिलेबस मैं आप लोग को कवर करा दूँ। इसके बाद में प्रैक्टिस सेट भी आप लोग को प्रोवाइड कराया जाएगा। और साढ़े आठ बजे जीके जीएस का लाइव क्लास चलता है, तो साढ़े आठ बजे आप लोग लाइव क्लास में जरूर जुड़िएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। आपका यही सिलेबस है, देखिए फ्रेंड्स, ठीक है, ये विज्ञान का है। तो चलिए आज का पहला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन का लेवल है जो मॉडरेट है फ्रेंड्स, अच्छा क्वेश्चन जिस टाइप का पूछा जाएगा उसी टाइप का क्वेश्चन मैं कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा मॉडरेट कर रहा हूँ, ज़्यादा ईजी नहीं रख रहा हूँ, क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा अच्छा कर रहा हूँ। सवाल नंबर एक, सवाल नंबर एक आप लोग के सामने है, आराम से देखते चलिएगा फ्रेंड्स और गेस करते चलिएगा कि निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम द्वारा समझा नहीं गया। तो पहला सवाल का राइट आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम द्वारा समझा नहीं गया? Right answer option number D होगा, चंद्रमा और सूर्य के कारण ज्वार भाटा, इसको नहीं समझा गया। बाकी वह बल जो हमें धरती से बांधे रखते हैं इसके बारे में समझा गया। ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति ये भी समझा गया, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति ये भी समझा गया। याद रखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम द्वारा नहीं समझा गया? तो ऑप्शन नंबर डी, चंद्रमा और सूर्य के कारण ज्वार भाटा, इसको नहीं समझा गया। चलिए सवाल नंबर दो को देखते हैं। सवाल नंबर दो आपका है, यदि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को दुगना कर दिया जाए, दो वस्तुओं के बीच की दूरी को दुगना कर दिया जाए तो इन दोनों के बीच बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सवाल नंबर दो का correct answer option number D होगा, गुरुत्वीय बल चार के गुणन में कम होगा। ठीक है, अच्छा सवाल है, इसी टाइप का सवाल आजकल पूछा जाता है फ्रेंड्स कि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को दुगना कर दिया जाए तो इन दोनों के बीच बल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो इसका गुरुत्वीय बल चार के गुणन में कम होगा। सवाल नंबर तीन को देखते हैं।
सवाल नंबर तीन आपका है, यदि दो वस्तुओं के द्रव्यमान को, ठीक है, दो वस्तुओं के द्रव्यमान को तीन गुना कर दिया जाए तो दोनों वस्तुओं के बीच बल होगा, कितना होगा? तीन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, बल नौ गुना होगा। कितना? बल नौ गुना होगा। और ये सभी प्रश्न का फ्रेंड्स मैं वेबसाइट पे अपना डाल दूंगा, जहां पर आप कभी भी फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। एग्जाम तक जब भी चाहेगा मन आप वेबसाइट पे जा कर करके रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। तो वेबसाइट पे भी काम चालू है फ्रेंड्स, जितना मैं चैप्टर बाय कराऊंगा सभी को चैप्टर बाय मैं वेबसाइट पे डाल दूंगा, वहाँ पर आप आराम से पढ़ सकते हैं। चलिए सवाल नंबर चार को देखते हैं। सवाल नंबर चार आपका है न्यूटन का गति का दूसरा नियम। न्यूटन का गति का दूसरा नियम यहाँ पर इस तरह से दिया हुआ है कि दो परस्पर प्रभावी वस्तुओं पर बलों के बीच संबंध की व्याख्या करता है, जड़त्व के नियम से भी जाना जाता है, बल के प्रभावों को समझने में सहायक है या ऊर्जा संरक्षण के नियमों से भी जाना जाता है। तो न्यूटन का जो द्वितीय गति नियम उसके बारे में कौन सा कथन इसमें सही है? सवाल नंबर चार का correct answer option number C होगा, बलों के प्रभाव को समझने में सहायक है, ठीक है। न्यूटन का जो द्वितीय नियम है गति का, वो बलों के प्रभाव को समझने में सहायक है। और आपका जो न्यूटन के द्वितीय गति नियम है फ्रेंड्स, उसको संवेग से संबंधित है। पूछा जाता है कि कौन सा न्यूटन का गति नियम है जो संवेग से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सॉरी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन का, न्यूटन के गति का दूसरा नियम, ठीक है, ये भी जरूर याद रखिएगा। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखिए। सवाल नंबर पाँच आपका है कि न्यूटन के गति का द्वितीय नियम दर्शाता है, क्या दर्शाता है? तो पाँच नंबर सवाल का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। किसी वस्तु की गति के परिवर्तन की दर शुद्ध बल की दिशा में वस्तु पर लागू शुद्ध बल के अनुपातिक होती है। ये देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। अब है जो क्वेश्चन सीधे सीधे पूछा, इस तरह से नहीं पूछा जाता है कि क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया कौन सा नियम है, तो आपका न्यूटन के तृतीय गति नियम है। जड़त्व का नियम किसे कहा जाता है, तो आपका प्रथम नियम को कहा जाता है, ठीक है। इस टाइप से आप सवाल नहीं पूछा, थोड़ा मॉडरेट किया जाता है। तो सवाल नंबर पाँच, तो सवाल नंबर पाँच है न्यूटन के गति के द्वितीय नियम दर्शाता क्या था, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। किसी वस्तु की गति के परिवर्तन की दर शुद्ध बल की दिशा में वस्तु पर लागू शुद्ध बल के अनुपातिक होती है। तो सवाल नंबर पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर छः को देखते हैं। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर छः देखिए, सवाल नंबर छः आपका है, जब दो समान बल किसी निकाय पर और विपरीत दिशा में कार्य कर रहे हो तो निकाय पर कार्य करने वाला बल का मान होगा। क्वेश्चन अच्छी तरह से समझें कि जब दो समान बल किसी निकाय पर और विपरीत दिशा में, ठीक है, विपरीत दिशा में कार्य कर रहे हो तो निकाय पर कार्य करने वाला बल का मान कितना हो जाएगा, तो छह का right answer option number B होगा, शून्य हो जाएगा। जब विपरीत दिशा में करेगा तो शून्य हो जाएगा। छह का correct answer option number B हो गया। चलिए सवाल नंबर सात को देखिए। सवाल नंबर सात आपका है, दो पिंडों के बीच बल सदैव क्या होता है। सात का right answer option number A होगा, दो पिंडों के बीच बल सदैव समान और विपरीत दिशा में प्रयुक्त होते हैं।
दो पिंडों के बीच बल सदैव है जो समान और विपरीत दिशा में प्रयुक्त होते हैं। सात का right answer option number A हो गया। सवाल नंबर आठ को देखिए, एक सेल के विस्फोट के बाद कई टुकड़े अलग अलग दिशाओं में बट जाते हैं। एक सेल को एक सेल के विस्फोट होने के बाद कई टुकड़े हैं जो अलग अलग दिशाओं में बट जाते हैं। इस स्थिति में क्या संरक्षित रहता है? ऑप्शन ए में स्थितिज ऊर्जा, बी में बल, सी में कार्य और डी में संवेग। आठ का जो राइट आंसर है गेस करिए, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवेग है जो क्या होता है, संरक्षित रहता है। सवाल नंबर नौ को देखें। सवाल नंबर नौ आपका है, किस कोण से फेंके जाने पर कोई वस्तु सर्वाधिक दूरी तक प्रक्षेपित होती है? ये देखिए दो तीन तरह से सवाल पूछा जाता है आपका कि क्रिकेट के खिलाड़ी है जो बॉल को किस एंगल पे मारेगा तो ज़्यादा दूर दूरी तय करेगा, उसी टाइप से पहले ही बता चुका हूँ फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर आप लोग को पता होना चाहिए पैंतालीस डिग्री, ठीक है। किसी किस कोण से फेंकने फेंके जाने पर कोई वस्तु सर्वाधिक दूरी तक प्रक्षेपित होगी तो पैंतालीस डिग्री। चलिए सवाल नंबर दस को देखते हैं। दस नंबर सवाल आपका है, जब कोई वस्तु एक समान वृत्तीय गति से घूर्णन करती है तो प्रत्येक बिंदु पर इसका क्या बदल जाता है? दाब, वेग, जड़त्व या द्रव्यमान। अच्छा सवाल है। तो जब कोई वस्तु एक समान वृत्तीय गति से घूर्णन करती है तो प्रत्येक बिंदु पर इसका वेग है जो वेलोसिटी है जो क्या होता है, बदल जाता है। दस नंबर सवाल का correct answer option number B हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखें। सवाल नंबर ग्यारह है, किसी पिंड का वेग समरूप कब कहा जाता है? किसी भी पिंड का वेग है जो समरूप कब कहा जाएगा? तो ग्यारह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वेग का मान और दिशा दोनों नियत हो तभी है जो किस क्या कहा जाएगा, उसे समरूप कहा जाता है, ठीक है। किसी पिंड का वेग समरूप कब कहा जाएगा? वेग का मान और दिशा नियत हो तो। ग्यारह का correct answer option number C, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देखिए ग्यारह प्रश्न था जो पहला ही चैप्टर से शामिल किया गया था। पहला चैप्टर में आपका क्या पढ़ना था देख लीजिए यहाँ पे फिर से एक बार, गति, बल एवं ऊर्जा, ठीक है। इसमें आपका गुरुत्वाकर्षण ये सबसे लिया गया था। अब बाकी जो प्रश्न ग्यारह के बाद है वो सब तरंग से है, ठीक है। तरंग में जो जो प्रश्न महत्वपूर्ण बनाए सभी को शामिल किए हैं फ्रेंड्स। उसके बाद जो प्रश्न बचा हुआ है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो हम लोग दस ग्यारह तक देख लिए थे। अब बारह नंबर सवाल से देखें। बारह नंबर सवाल देखिए, बारह नंबर सवाल सवाल से है, दूसरा चैप्टर से प्रश्न लिया गया है। यदि एक तरंग की आवृत्ति एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है तो इसकी तरंग दैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? किसी तरंग की अगर आवृत्ति बढ़ा बढ़ती है तो उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बारह का correct answer option number C, यह घट जाती है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। तरंग की आवृत्ति बढ़ेगी तो इसका तरंग दैर्ध्य क्या होगा, घट जाएगी। बारह का सी करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर तेरह को देखें। सवाल नंबर तेरह है, दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? ठीक है, जो श्रृंग गर्त इस तरह से होता है फ्रेंड्स देखे होंगे, तो इसको दोनों के बीच की दूरी को क्या कहेंगे? तेरह का राइट आंसर तरंग दैर्ध्य कहेंगे। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर चौदह को देखिए। सवाल नंबर चौदह है, किसी माध्यम में तरंग संचरण की दशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन कहलाता है। क्या कहलाता है? किसी माध्यम में तरंग संरचन की संचरण की दिशा होगा, हाँ, दिशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन कहलाता है। क्या कहलाता है? तो चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आयाम कहलाता है। ठीक है, ये आयाम का आपका डिफिनीशन है कि किसी माध्यम में तरंग संचरण की दिशा में माध्यम के कणों का अधिकतम विस्थापन क्या कहलाता है? तो आयाम कहलाता है। अगला सवाल देखिए, पंद्रह नंबर सवाल। पंद्रह नंबर सवाल है, ध्वनि की प्रबलता स्रोत से दूरी के वर्ग के क्या होता है? बहुत ही टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है फ्रेंड्स, आजकल इसी टाइप का सवाल आपको पूछा जाएगा। देखिए बिहार पुलिस जो Fireman exam है फ्रेंड्स, तो टेंथ लेवल का क्वेश्चन रहेगा तो बहुत ही ईजी नहीं रहेगा, क्वेश्चन मिडिल क्लास रहेगा, फिर मीडियम मीडियम रहेगा, यानी कि मॉडरेट रहेगा। ठीक है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ उसी टाइप का। पंद्रह नंबर सवाल का देखिए कि ध्वनि की प्रबलता स्रोत से दूरी के वर्ग के क्या होती है? तो व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। पंद्रह का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर सोलह को देखिए, सीटी स्कैन करने में प्रयोग लाई जाती है कौन सी तरंगे का प्रयोग किया जाता है सीटी स्कैन में? सोलह नंबर सवाल का right answer option number D, X किरणें हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है तो आपका एक्स किरणें, सोलह का correct answer option number D हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर सत्रह को देखिए। सवाल नंबर सत्रह आपका है, किस रंग की तरंग दैर्घ्य जो वेवलेंथ है सबसे कम होती है? ये भी बहुत बार रिपीट हुआ है फ्रेंड्स, इसका याद रखिएगा। पूछा जा रहा है कि कौन सा रंग, ठीक है, कौन सा रंग, सॉरी, कौन सा रंग की तरंग दैर्घ्य यानी कि वेवलेंथ सबसे कम होती है? तो सत्रह का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बैगनी का जो है वेवलेंथ अर्थात तरंग दैर्घ्य क्या होता है, कम होती है। अब जो सात रंग होता है फ्रेंड्स, आप लोग को बैनी आ पिनाला आप सुने होंगे, बैनी आ पिनाला, लास्ट में क्या आता है, ला आता है, ठीक है, बैनी आ पिनाला। तो इसमें देखिए जो स्टार्टिंग में आपका जो बैगनी आता है, तो बैगनी का जो तरंग दैर्घ्य क्या होता है, सबसे कम होता है, और सबसे ज़्यादा किसका होता है, तो लाल का होता है। तो याद रखिएगा दोनों, अगर पूछे कि तरंग दैर्घ्य किस रंग का सबसे कम होता है तो बैगनी का कम होता है, और सबसे अधिक किस रंग का तरंग दैर्घ्य होता है तो लाल का अधिक होता है। चलिए अगला सवाल को, हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर अठारह देखें। सवाल नंबर अठारह आपका है, कॉस्मिक किरणें के संबंध में निम्न प्रश्नों में से कौन सा सही नहीं है? अठारह नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वे विद्युत चुंबकीय तरंग होती है, ये सही नहीं है। जो कॉस्मिक किरणें होती हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं होती है, यहाँ पर लिखा है होती है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बाकी कॉस्मिक किरणें के बारे में उनकी तरंग दैर्घ्य बहुत छोटी होती है, ये सही है। यह बहुत ऊर्जा वाले आवेशित कण से बनी होती है, ये भी सही है। वे सूर्य से उत्पन्न होती है, ये भी आपका सही है। अठारह का right answer option number A हो जाएगा, वो सही नहीं है। चलिए सवाल नंबर उन्नीस को देखिए। उन्नीस नंबर सवाल है, कण विक्षोभ के प्रसार की दिशा में लंबवत ऊपर लंबवत ऊपर और नीचे दोलन करते हैं, यहाँ किस प्रकार की तरंगों की चर्चा की गई है? ठीक है, किस तरंग के बारे में कहा जा रहा है? कण जो विक्षोभ के प्रसार की दिशा के लंबवत ऊपर नीचे दोलन करती है।
उन्नीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनुप्रस्थ तरंग के बारे में यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है जो राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर बीस को देखिए। बीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किन तरंगों में संपीड़न और विरलन प्रतिक्रिया शामिल है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, कौन सा तरंगों में संपीड़न और विरलन प्रतिक्रिया शामिल है? बीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अनुदैर्ध्य तरंग में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर इक्कीस को देखिए। इक्कीस नंबर सवाल है, आवृत्ति और कला अवधि में क्या संबंध है? तो क्या संबंध है? इक्कीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, टी इक्वल टू क्या आ जाएगा वन बाई यू, ठीक है, यही संबंध है, याद रखिए आवृत्ति और कलावधि में क्या संबंध है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर बाईस को देखिए, तरंग का आयाम होता है, क्या होता है? तो बाईस नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, तरंग का आयाम माध्यम के कणों द्वारा मध्य स्थान के किसी भी तरफ से की गई अधिकतम दूरी होती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल याद रखिएगा। तरंग का जो आयाम होता है क्या होता है? तो माध्यम के कणों द्वारा मध्य स्थान के किसी भी तरफ, ठीक है, कोई भी तरफ से की गई अधिकतम दूरी, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर तेईस, और सभी का मैं फ्रेंड्स मैं वेबसाइट पे डाल देता हूँ, तो वहाँ पर आप लोग बार बार रिवीजन दो चार बार कर लीजिएगा तो सभी माइंड में आ जाएगा। तेईस नंबर सवाल को देखिए, तेईस नंबर सवाल है, एक तरंग के गर्त की गहराई को इसका क्या कहा जाता है? इसका right answer option number D होगा, एक तरंग के गर्त की गहराई को इसका आयाम कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर चौबीस को देखें, रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि से बढ़ती है, क्या बढ़ती है? रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि से ध्वनि सॉरी रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि आयाम बढ़ने से बढ़ती है। चौबीस का right answer option number A होगा। इस तरह से है कि रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि है जो किसके बढ़ने से बढ़ती है, तो आवृत्ति गलत हो जाएगा, पिच गलत हो जाएगा, तरंगदैर्घ्य गलत हो जाएगा। जो रेडियो द्वारा उत्पादित ध्वनि है वो आयाम बढ़ने से क्या होती है, बढ़ती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर पच्चीस को देखें। पच्चीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों और प्रकाश तरंगों के बारे में है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसका डायरेक्ट मैं आंसर बता रहा हूँ फ्रेंड्स। पच्चीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ध्वनि तरंगे और प्रकाश तरंगे, तो ध्वनि तरंगे होती है जो अनुदैर्ध्य तरंगे होती है और प्रकाश तरंगे होती है जो अनुप्रस्थ तरंगे होती है। पहले भी बहुत बार मैं रिपीट करते रहता हूँ, तो याद रखिएगा। ध्वनि है जो कैसी तरंग का उदाहरण है, तो अनुदैर्ध्य का, और प्रकाश है जो अनुप्रस्थ का, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर छब्बीस को देखिए, डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने एवं हवाई अड्डों में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो छब्बीस का जो करेक्ट आंसर होगा option number B, x ray ठीक है, एक्सरे इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा तरंग? तो x ray, option number B है जो इसका राइट आंसर होगा। चलिए सवाल नंबर सत्ताईस को देखिए, इंफ्रारेड किरणें होती है, ये भी देखिए बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। तो क्या होते हैं? तो जो इंफ्रारेड किरणें होते हैं वो विद्युत चुम्बकीय तरंग का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर सी सत्ताईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखें, अट्ठाईस नंबर सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से किसकी बे बेधन क्षमता अधिक होती है? तो सबसे अधिक बेधन क्षमता किसकी होती है फ्रेंड्स? सवाल नंबर अट्ठाईस का क्या हो जाएगा? गामा किरण है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनतीस नंबर सवाल को देखें, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक हानिकारक विकिरण कौन है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें अक्सर विद्यार्थी कंफ्यूज होते हैं, फटाक से पराबैंगनी किरण मार देते हैं, ये गलत हो जाएगा। सबसे ज़्यादा करा है ना, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण कौन है? तो उनतीस नंबर सवाल का right answer option number A होगा, गामा किरणें है जो सबसे ज़्यादा हानिकारक विकिरण है। ठीक है, ये पराबैंगनी किरण तो है, ये भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा पूछ रहा है फ्रेंड्स, तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा, गामा किरणें। उनतीस का correct answer option number A हो जाएगा, गामा किरणें। सवाल नंबर तीस को देखें, निम्नलिखित विद्युत विद्युत चुम्बकीय तरंगों में किस तरंग की तरंग दैर्घ्य अधिकतम होती है? ये जो दो सवाल है इसको माइंड में जरूर फिट रखिएगा फ्रेंड्स, पक्का है इस टाइप का सवाल पूछा जाता है। देखिए, निम्नलिखित विद्युत चुम्बकीय तरंग में किस तरंग किसकी तरंग दैर्घ्य अधिकतम होती है, यानी कि कौन सा विद्युत चुम्बकीय तरंग है जिसकी तरंग दैर्घ्य अधिकतम होती है, सबसे ज़्यादा किसकी होती है? तो तीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अवरक्त किरणें की है जो कि तरंग दैर्घ्य अधिकतम होती है। अवरक्त किरणें जो विद्युत चुम्बकीय तरंग है और इसकी ही तरंग दैर्घ्य सबसे अधिकतम होती है। चलिए तो अधिकतम हो देख लें अवरक्त किरणें का। तो इसी संबंधित अगला सवाल है कि कम किसका होता है? तो निम्नलिखित विद्युत चुम्बकीय तरंगों में से किसकी तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है? इकतीस का correct answer option number D होगा, गामा किरणें की सबसे कम होती है फ्रेंड्स, अवरक्त किरणें की ज़्यादा होती है। तो दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। बत्तीस नंबर सवाल को देखिए, ध्वनि के संचरण के दौरान माध्यम में कणों के उच्च घनत्व का क्षेत्रफल कहलाता है, क्या कहलाता है? बत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर संपीड़न कहलाता है। कि ध्वनि के संचरण के दौरान माध्यम में कणों के उच्च घनत्व क्षेत्र क्या कहलाता है? तो संपीड़न कहलाता है। चलिए सवाल नंबर तैंतीस को देखें। सवाल नंबर तैंतीस आपका है कि यदि किसी तरंग की आवृत्ति दोगुनी हो जाती है तो उसकी तरंग दैर्घ्य होगी। इस टाइप का भी सवाल बार बार रिपीट होता है। तो यदि किसी तरंग की जो आवृत्ति उसको दुगनी कर दिया जाए तो उसका तरंग दैर्घ्य क्या होगी? तैंतीस का right answer option number D, मूल का क्या हो जाएगा? आधा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल को लेते हैं, चौंतीस नंबर सवाल, यदि दो क्रमिक शीर्षों के बीच की दूरी एल है तो उनकी तरंग दैर्घ्य को व्यक्त किया जा सकता है किसके द्वारा? तो एल द्वारा ना, ऑप्शन नंबर चौंतीस का right answer option number D होगा। यदि दो क्रमिक शीर्षों के बीच की दूरी एल है तो उनकी तरंगदैर्ध्य को व्यक्त किया जा सकता है तो एल के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर पच्चीस को पैंतीस को देखिए, तरंग लंबाई आमतौर पर ग्रीक लेटर दर्शाया जाता है, तो तरंग की लंबाई किसके द्वारा दर्शाया जाता है? लैम्डा ना। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। पैंतीस का right answer option number D होगा। सवाल नंबर छत्तीस को देखिए, छत्तीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुप्रस्थ तरंग नहीं है? अनुप्रस्थ तरंग इसमें से कौन नहीं है? तो छत्तीस का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, ये ध्वनि तरंग है जो आपका अनुप्रस्थ तरंग नहीं है। ठीक है, ध्वनि तरंग कैसा है? तो अनुदैर्ध्य तरंग है, अभी मैंने बताया। बाकी प्रकाश की तरंग, रेडियो तरंग, विद्युत चुम्बकीय तरंग, ये सभी है जो अनुप्रस्थ तरंग के उदाहरण हैं। ध्वनि तरंग है अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर सैंतीस को देखें, किसी विस्फोट के कारण समुद्र के तल पर बनने वाली लहरें कौन सी तरंगें होती? ये भी बहुत टॉप मोस्ट भी है। चलिए इसका आंसर आप लोग सही करें। मान लिया कि समुद्र में कोई विस्फोट होता है तो उस समुद्र के तल पर जो लहरें लहरें कौन सी तरंगें होती है, जो लहर बनती है वो कौन सी तरंगें होती है? सैंतीस का right answer option number C अनुदैर्ध्य तरंगें होती है। सवाल नंबर अड़तीस को देखिए, संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायु का दाब क्या होता है? संपीड़न का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां पर वायु का दाब क्या होता है? शून्य होता है, कम होता है, अनंत होता है या उच्च होता है। अड़तीस नंबर सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायु का दाब क्या होता है? उच्च होता है। ऑप्शन नंबर डी अड़तीस का करेक्ट आंसर है। उनचालीस नंबर सवाल को देखें कि अनुदैर्ध्य तरंगों में कण संचरण की दिशा में कंपन करती है, कैसे करते हैं? लंबवत, अर्धवृत्ताकार, समानांतर या प्लानर करता है। तो ध्यान से याद रखिएगा फ्रेंड्स कि अनुदैर्ध्य तरंगों में कण संचरण की दिशा में समानांतर, ठीक है, समानांतर कंपन करते हैं। ऑप्शन नंबर सी उनचालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल को देखें, चालीस नंबर सवाल है, विरलीकरण होता है जहां हवा का दाब क्या होता है? हवा का दाब क्या होगा? निम्न होगा ना कि उच्च होगा? फटाफट गेस करें। इसका right answer option number A हो जाएगा, निम्न होगा। विरलीकरण होता है जहां पर हवा का दाब, वायु का दाब क्या होता है? निम्न होता है, वहीं पे विरलीकरण होता है। चालीस का right answer option number A होगा। चलिए फ्रेंड्स सवाल नंबर इकतालीस को देखिए, वीडियो बनाने में और क्वेश्चन छाटने में बहुत मेहनत लग जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, बहुत मेहनत लग जाती है, इसलिए कम से कम वीडियो को आप लोग लाइक करते चलिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा और दोस्तों में भी शेयर किया जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। इकतालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें से एक है जो सुमेलित नहीं है, ऐसा पूछा जा रहा है। तो रेडियो तरंग सेलुलर फोन में इसका प्रयोग किया जाता है तो सुमेलित है। अवरक्त किरणें घरेलू इलेक्ट्रॉनिक के रिमोट स्विच में, बिल्कुल सही। देखिए ये भी सवाल पूछा जाता है कि रिमोट में है जो कौन सा तरंग प्रयोग होता है, तो अवरक्त किरणें, ये भी आपका सही है। गामा किरणें कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए दवा में, ये भी सही है। यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, सबको याद कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सभी सुमेलित है, ठीक है। अगला सवाल को लेते हैं, अगला सवाल आपका है कि ध्वनि गमन नहीं कर सकती है, ध्वनि है जो किसमें गमन नहीं कर सकती है? तो देखिए ध्वनि के लिए माध्यम चाहिए, माध्यम रहेगा तभी गमन करेगा, और ध्वनि है जो अनुदैर्ध्य तरंग में गमन करती है तो निर्वात, जहाँ पे वायु नहीं है वहाँ पे गमन नहीं कर सकते। निर्वात मतलब क्या होता है? वात मतलब हवा होता है फ्रेंड्स, ठीक है, और निर्वात का यानी कि जहाँ पे वायु बिल्कुल नहीं है उसी को हम क्या कहते हैं? वैक्यूम और निर्वात कहते हैं। तो राइट आंसर बयालीस का डी हो जाएगा, ध्वनि गमन नहीं कर सकती निर्वात में। तैंतालीस नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि तरंग की विशेषता नहीं है? ध्वनि तरंग की विशेषता इसमें से कौन नहीं है? आयाम तो है, समय और अवधि और आवृत्ति ये भी है, गति भी है, घनत्व डेंसिटी है जो नहीं है, ठीक है, ध्वनि तरंग का जो डेंसिटी विशेषता नहीं है। तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, तैंतालीस का right answer option number D होगा। चलिए सवाल नंबर चौवालीस को देखें। सवाल नंबर चौवालीस आपका है, ध्वनि तरंग का आयाम किस पर निर्भर करता है? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स, इस टाइप का सवाल पूछा जा सकता है। तो देखिए ध्वनि तरंग का आयाम है जो निर्भर करता है वस्तु को कंपन कराने के लिए प्रयुक्त बल पे करता है। चौवालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ध्वनि तरंग का आयाम है वो किस पे निर्भर करता है? तो वस्तु को कंपन कराने के लिए प्रयुक्त बल पे करता है। पैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, प्रति सेकेंड इकाई क्षेत्र से गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा की मात्रा को क्या कहा जाता है? प्रति सेकेंड इकाई क्षेत्र से गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो 45 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तीव्रता, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है? तीव्रता कहा जाता है। अगला सवाल को देखते हैं, छियालीस नंबर सवाल कि जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण क्या होते हैं? देखिए इस टाइप का मॉडरेट सवाल पूछा जाता है। छियालीस का correct answer option number A होगा कि जब ध्वनि हवा के माध्यम से गुजरती है तो हवा के कण तरंग प्रसार की दिशा में कंपन करते हैं। छियालीस का correct answer option number A होगा। सवाल नंबर सैंतालीस को देखिए, अल्ट्रासोनिक अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? जो अल्ट्रासोनिक तरंग होती है उसकी आवृत्ति के बारे में पूछा जा रहा है। सैंतालीस का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स कितना? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बीस किलो हर्ट्ज से ज़्यादा, बीस किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होता है अल्ट्रासोनिक तरंगों की आवृत्ति। सैंतालीस का right answer option number C होगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखिए, कह रहा है फ्रेंड्स खाली स्थान की आवृत्ति मनुष्य के लिए श्रव्य नहीं है, कौन सा नहीं है? तो हम लोग को पता है फ्रेंड्स कि बीस हज़ार हर्ट्ज से लेकर करके ना, आप लोग को पता है बीस हर्ट्ज से कितना, बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक हम लोग सुन सकते हैं। तो यहाँ पर क्या कर रहा है आपका अड़तालीस की आवृत्ति मनुष्य के लिए श्रव्य नहीं है, तो कौन श्रव्य नहीं होगा फ्रेंड्स? तो देखिए ये बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक है ना, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। बाकी ये सब तो हम लोग सुन सकते हैं, लेकिन बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक हम लोग के लिए श्रव्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को लेते हैं कह रहा है फ्रेंड्स अपश्रव्य या तो क्या कहते हैं इंफ्रासोनिक तरंगे की आवृत्ति होती है, इंफ्रा इन, इंफ्रासोनिक तरंगे की आवृत्ति या तो अपश्रव्य, तो क्या होता है बीस हर्ट्ज से क्या होता है कम न होता है ना। तो उनचास नंबर सवाल का right answer option number C होगा। बीस हर्ट्ज से कम को क्या कहते हैं अपश्रव्य कहते हैं फ्रेंड्स, और बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक को श्रव्य कहते हैं, और बीस हज़ार हर्ट्ज से लेकर अधिक जो होता है उसको पराश्रव्य कहते हैं। तो इसका कॉन्सेप्ट आप लोग जरूर क्लियर रखिएगा, इसे टॉपिक में दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो एक प्रश्न आपको इससे जरूर पूछा जाएगा। चलिए पचास नंबर सवाल को देखते हैं कि तरंगे चमगादड़ को उनके रास्ते में आने वाली बाधाओं का पता लगाने में मदद करती है। कौन सा तरंगे? देखिए चमगादड़ है जो रात में भी उड़ते हैं तो उसमें उस तरंग के माध्यम से उड़ते हैं ना, तो पचास का right answer option number C पराश्रव्य तरंगे से जो बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो ये चैप्टर था तरंग, उसमें ये देखिए सभी आप यहाँ पर देखने से आपको क्लियर पता चल जाएगा कि कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना था और जो सवाल में शामिल किया था। तो तरंग से था ना, तो देखिए तरंग में आपका था ध्वनि तरंग का संचरण, अभी हम लोग ने देखा, ठोस द्रव और गैस या निर्वात, अनुदैर्ध्य तथा अनुप्रस्थ तरंगे के बारे में हम लोग बहुत सारा सवाल देखे, आयाम तरंगदैर्ध्य आवृत्ति के बारे में बहुत सारा सवाल देखे, और श्रवण की सीमा, श्रवण की सीमा के बारे में कुछ प्रश्न देखे फ्रेंड्स, और बाकी जो बचा हुआ है इससे कल के वीडियो में मैं आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा। तो श्रवण सीमा में हम लोग ने कुछ देखा फ्रेंड्स, श्रव्य तरंग तरंगे किसे कहते हैं, तो बीस हर्ट्ज से लेकर करके बीस हर्ट्ज तक श्रव्य तरंगे था। अपश्रव्य तरंगे बीस हर्ट्ज से कम वाले को, पराश्रव्य तरंगे किसे कहते हैं, तो बीस हर्ट्ज से अधिक वाले को कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से फ्रेंड्स देखिए चैप्टर बाय मैं अभी आपको करवा रहा हूँ। तो भौतिकी में देखिए आपका आज दूसरा चैप्टर से कुछ प्रश्न लिखे लिए हैं, उसके बाद कल है जो आप उष्मा से लेंगे। इसी तरह से सभी विषय का सिलेबस मेरे पास है फ्रेंड्स, और उसी हिसाब से मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। और साढ़े आठ बजे लाइव क्लास में आप लोग जरूर जुड़िएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।